Hello guys, welcome back to YouTube channel. So दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाले दसवीं और बारहवीं की रिजल्ट कब लगने वाला है, तो इसके जो बारे में डिटेल्स आपको मैं बताने वाला हूँ। बट इससे पहले दोस्तों यहाँ पे बता दूँ कि जो दसवीं और बारहवीं के जो पेपर है बहुत से हो चुके हैं, मतलब कि अभी एक दो तीन ऐसे एक दो ऐसे ही सब्जेक्ट के जो पेपर है बाकी है। और अब तक मतलब कि अब तक जो है आपके जो पेपर है स्कूल कॉलेजेस में दिए गए हैं चेकिंग के लिए, बट अब जो है वहाँ के जो टीचर्स है उन्होंने साफ मना कर दिया है पेपर चेक करने के लिए। अब आप पेपर क्यों चेक कर मतलब मना क्यों कर दिया उन्होंने चेक करने के लिए, या फिर आपका रिजल्ट लगने में देर किस बात के लिए लगेगी, ये सारी डिटेल आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। चलिए तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि इसी तरह का कंटेंट आपको इस चैनल पे मिलते रहेंगे। और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि उनको भी यहाँ पे पता चल जाना चाहिए। सो दोस्तों यहाँ पर देखिए बताया गया है कि दहावी बारावीचा निकाल यंदा रखण्याची शक्यता आहे। मतलब इस साल का जो रिजल्ट है दसवीं और बारहवीं का, मतलब कि बहुत लेट होने के यहाँ पे चांसेस है, क्योंकि ये जो पेपर चेकिंग का जो काम है ये हो नहीं पा रहा है। क्योंकि यहाँ पे देखिए विना अनुदानित शाळांमधील शिक्षकांनी पेपर तपासण्यास नकार दिला आहे। जो नॉन ग्रेडेड की स्कूल कॉलेजेस है उन्होंने मतलब वहाँ के जो टीचर्स है उन्होंने साफ साफ यहाँ पर पेपर चेक करने के लिए जो है मना कर दिया गया है। हालांकि उनके पास पेपर के जो गट्टे हैं वो पहुँच चुके हैं, बट फिर भी उन्होंने यहाँ पर मना कर दिया है पेपर चेक करने के लिए, क्योंकि उन्होंने वहाँ पर प्रस्ताव रखा है कि हमारी मतलब कि उनकी मांगे जो है वो पूरी करने के लिए उनको जो ग्रैंड है वो मतलब चाहिए, इस वजह से उन्होंने बहिष्कार कर दिया है। जो नॉन ग्रांटेड स्कूल है वो मतलब कि वही सिर्फ कॉलेज स्कूल है दसवीं बारहवीं के, उन्होंने यहाँ पर जो है बहिष्कार कर दिया है। जोपर्यंत मागण्या पूर्ण होत नाही तोपर्यंत राज्यातील तीस हजार शिक्षकांनी पेपर तपासण्यास बहिष्कार टाकला आहे। मतलब यहाँ पर उनका कहना है कि जब तक उनकी मांगे पूरी नहीं होती तब तक जो हमारे महाराष्ट्र राज्य में तीस हज़ार शिक्षक है नॉन ग्रांटेड स्कूल कॉलेजेस में, उन्होंने यहाँ पर जो है बहिष्कार डाल दिया है। मतलब उन्होंने साफ साफ यहाँ पर मना कर दिया है कि पेपर हम चेक नहीं करेंगे जब तक उनकी मांगे पूरी नहीं हो जाती। तो इससे क्या होगा कि दोस्तों आपका जो रिजल्ट अगर लेट होता है तो आपका जो इफेक्ट है ये अगले साल के एडमिशन्स के ऊपर होता है। मतलब आगे आपको क्या करना है इसके ऊपर मतलब आपका जो है दुष्परिणाम होते हैं ये सब बातों की। सो दोस्तों यहाँ पे देखिए आता झालेल्या परीक्षाच्या उत्तरपत्रिकांचे बाराशेहून अधिक गट्टे तपासण्याविना पडून आहेत। मतलब अब तक की जो एग्ज़ाम हुई है आप लोगों की, मतलब कि दसवीं और बारहवीं की, इनके जो है एक हज़ार दो सौ से ज़्यादा मतलब गट्टे जो है पेपर के जहाँ के स्कूल कॉलेजेस में अब तक पड़े हुए हैं, बिल्कुल भी उनको खोला गया नहीं है। मतलब चेक करने के लिए उन्होंने यहाँ पर बहिष्कार डाल दिया है। या आंदोलनाचा परिणाम दहावी बारावीच्या निकालावर होण्याची शक्यता असल्याने भविष्यात शिक्षण मंडळ संकटात सापडण्याची शक्यता है। मतलब यहाँ पे जो है इसका जो परिणाम है बच्चों के रिजल्ट के ऊपर होने वाला है। मतलब कि बच्चों का रिजल्ट जो है जल्दी नहीं लगेगा और इससे उनको आगे मतलब कि हानि मतलब हो सकती है, मतलब उनको देर हो सकता है अगले एकेडमिक ईयर में उसके सिलेबस में उनको स्टार्ट करने के लिए बहुत सी जो है चीज़ें उनको यहाँ पर झेलनी पड़ती है। मतलब जो छात्र है उनको ही ज़्यादा परेशानी यहाँ पर होती है दोस्तों ये सब चीज़ों की, ठीक है।
सो दोस्तों इस वजह से जो है आपका रिजल्ट जो है मतलब कि लेट हो सकता है या फिर बहुत ही लेट हो सकता है। सो आज की वीडियो में इतनी अपडेट थी दोस्तों। कैसा लगा वीडियो? अगर पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, comment कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। मिलेंगे हम ऐसे ही अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।